वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी देखते हैं आज हम जानेंगे निर्मा कंपनी के संस्थापक और जाने माने उद्युक पती करसन भाई पतेल के बारे में करसन भाई ने 21 साल की उमर में B.S.E. Chemistry की पढ़ाई की थी उन्होंने अपने करियर की शुरुआत एमदबाद के एक कॉटन मिल में लेब टेकनीशन के रूप में शुरू की थी करसन भाई की Chemistry में अच्छी पकड होने के कारण उन्हें 1969 में स्टेट गवर्मेंट के जियोलोजी एंड माइनिंग डिपार्डमेंट से जॉब ओफर आया और उन्होंने उसमें जॉइनिंग ले लेकिन उनके मन में जीवन में कुछ बड़ा हासिल करने की इच्छा थी इसलिए उन्होंने अपने घर के एक छोटे से रूम में खुद के हातों से वाशिंग पाउडर बनाना शुरू किया उन्होंने इस वाशिंग पाउडर का नाम अपनी बेट निरुकमा के नाम पे रखा जिसकी मित्व एक कार एक्सिडेंट में हो गई थी उस वाशिंग पाउडर को जब वह अपने ऑफिस के लिए अपनी सैकल पे जाते थे तो लोगों के घर घर जा जाके वाशिंग पाउडर को वह बेचते थे और जब ऑफिस से आते थे तब भी वह ऐसा ही करते थे इस प्रकार उन्हों ने लग बग 3 साल अपना washing powder इसी प्रकार बेचा इन 3 सालों में उन्हें इतना समय मिल गया था कि वह अपने washing powder की quality को और भी अच्छा बना सकें और customer का एक अच्छा सा base बना सकें उस समय बड़ी बड़ी कमपनिया जैसे हिंदुस्तान लीवर, प्रॉक्टर एंड गैंबल और भी अधर कमपनिया अपने वाशिंग पाउडर को 9 से 15 रुपए में बेच रहे थी वहीं करसन भाई पटेल वाशिंग पाउडर को सिर्फ 3 रुपए में बेच रहे थी वाशिंग पाउडर को बेचते थे, दीरे दीरे करके उनका बिजनस और भी बढ़ता गया और वहे अपना स्टाफ भी बढ़ाते गए इस प्रकार दीरे दीरे करके निर्मा वाशिंग पाउडर प्रने पूरे गुजरात में अपनी अच्छी खासी पकड़ बना ली अब उन्होंने अपने वाशिंग पाउडर को दूसरे राजियों में भी भी भीजना शुरू कर दिया लेकिन उनका रिस्पोंस दूसरे राजियों से अच्छा नहीं आ रहा था तब वह उसे आगे केस लिए समय मांग कर टाल देते थे जिसके कारण धीरे धीरे करके निर्मा कंपनी का प्रॉफिट कम होता जा रहा इसे देख कर करसन भाई पटेल ने सभी अंप्लॉई की इमिडिट मीटिंग बलवाई और सब को यह स्ट्रिक्ट ओर्डर दिया कि अपना सारा माल मार्केट से वापस मंग वालो और आगे की सप्लाई को भी रोग तो इस कारण रातो रात निर्मा वाशिंग पाउडर मार्केट से पूरी तरह गायब हो गया जिससे दुकानदार और दूसरी कमपनियां बड़ी हैरान हो गई लेकिन करसन भाई पटेल के दिमाग में कुछ अलगी बात चल लई थी उस समय बारत में तेजी से बदला होते जा रहे थे इसका रहन जादतर लोगों के यहाँ पर कम से कम एक बलेक इन वाइट टीवी तो थी ही तो जब कमपनी का सारा माल वापिस आ गया उसके बाद उन्होंने दूर दर्शन जो कि उस समय का सबसे प्रचलित चैनल था उस पर लगातार एक दो महीने अपने वाशिंग पाउडर के एट चलवाए इस एट के बोलों ने लोगों के दिल में घर्ड कर लिया अब हर एक कस्टमर को निर्मा ही चाहिए था लोग रोज मार्किट जाते तो निर्मा ही मांगते लेकिन निर्मा कहीं मिलता ही नहीं इससे दुकानदार भी बहुत परिशान हो गए क्योंकि निर्मा की डिमांड बहुत बढ़ गई थी लेकिन निर्मा की सप्लाई तो आ ही नहीं रही निर्मा की डिमांड को देखते हुए करसन भाई पटेल ने एक बर फिर से employees की meeting बुलवाई और supply को दुबारा चुरू करने की नई term और condition बताए कि निर्मा कंपनी अपसे credit पर माल नहीं देगी इस एक decision से उन्होंने अपने brand की value और company की value कई गुना बढ़ा ली इस परकार निर्मा एक बहुत बड़ी company बन गई आज की समय में निर्मा ग्रूप लगबख 14,000 से ज़्यादा लोगों को job provide करती वीडियो देखने के लिए आप चैनल को subscribe करें, like करें, share करें और comment करके बताएं आपको वीडियो कैसी लगए